Hello everyone, welcome to odisha traders chart master group. तो TUESDAY के लिए NIFTY BANK NIFTY का एनालिसिस करेंगे। तो देखिए यहाँ पे अभी क्या हो रहा है, अगर मार्केट गैप अप ओपनिंग हो रहा है, सस्टेन नहीं कर रहा है, नीचे आ रहा है और गैप डाउन ओपनिंग पे फिर से मार्केट ऊपर जा रहा है। इसका मतलब ये क्या है कि बायर्स को अभी भरोसा नहीं है कि मार्केट ऊपर जाएगा। तो जैसे ही मार्केट ऊपर जाता है तो प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट हो जाता है और जैसे ही मार्केट नीचे आ जाता है थोड़ा शॉर्ट कवरिंग स्टार्ट होता है। इसका मतलब क्या है कि मार्केट में लगभग मूवमेंट ही नहीं है, एक ही रेंज में मार्केट मूव कर रहा है, ठीक है। तो TUESDAY को क्या हो सकता है, देखिए मतलब आज क्या हो सकता है मार्केट अगर अभी देखेंगे, कल डाउ जोन्स में थोड़ा सा हंड्रेड टू हंड्रेड ट्वेंटी पॉइंट्स का पॉजिटिवनेस आया लास्ट मोमेंट में। इसके बाद क्या हुआ कि एस जी एक्स NIFTY अगर देखेंगे ये लगभग यहाँ पे 17,980 के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो मेरे हिसाब से मार्केट में आज क्या हो सकता है, मार्केट में फिर से थोड़ा सा गैप अप ओपनिंग का चांसेस है इसी रेंज के आसपास। ये जो रेंज है 17,980 टू 17,000 18,000, इसी रेंज में मार्केट गैप अप ओपन हो सकता है। तो देखिए यहाँ पे क्या करना है, अगर मार्केट में गैप अप होता है तो आपको यहाँ पे वेट करना है कि मार्केट आइदर यहाँ पे ब्रेकआउट करेगा ऊपर के लेवल को, अदरवाइज क्या होगा यहाँ पे रिजेक्शन होगा। जैसे कि काल हुआ था, काल मार्केट में अच्छा खासा एक गैप अप हुआ था, लेकिन मार्केट इसको सस्टेन नहीं कर पाया, फिर से नीचे आ गया। तो इस टाइप का कंडीशन यहाँ पे बन रहा है, आइदर मार्केट ऊपर जाएगा नहीं तो नीचे आएगा, ये तो सबको पता है। लेकिन क्या करना है आपको, देखिए ये अगर यहाँ पे थोड़ा टाइम स्पेंड करेगा 18,000 के लेवल के ऊपर, इसके बाद ब्रेकआउट करते हैं तो आप यहाँ पे एंट्री कर सकते हैं। अदरवाइज क्या होगा, अगर इमीडिएटली यहाँ पे ये एक रिवर्सल कैंडल फॉर्म करके नीचे आना शुरू करेगा, आप यहाँ पे पी के लिए भी जा सकते हैं, क्योंकि मार्केट का अब आज का जो कंडीशन है मार्केट में थोड़ा हल्का सा गैप अप हो सकता है। इसका बाद ये 18,000 का अप्रोच करेगा, लेकिन इसको अगर सस्टेन करता है 15 मिनट इस पर टाइम स्पेंड करके ऊपर को ब्रेकडाउन करता है, ब्रेकअप, ब्रेकआउट करता है, तब भी जाके आपको एंट्री करना है। अदरवाइज आप यहाँ पे पी का चांस ढूंढ सकते हैं, जैसे कल हमारा पी में अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अपसाइड का जो टारगेट मैक्सिमम रहेगा, अगर 18,000 को क्रॉस कर लेता है तो हमारा नेक्स्ट टारगेट यहाँ पे क्या रहेगा, जैसे कि सेम, सेम प्रोसेस में आपको बोल रहा हूँ 18,130 का, इसके बाद 18,250 का। तो हमारा इमीडिएट अपसाइड टारगेट जो रहेगा that will be 18,130। And down side में हमारा टारगेट क्या रहेगा, 17,099, ये जो 18,000 इस लेवल से अगर फिर से रिजेक्शन होता है तो हमारा पहला टारगेट आज का, कल का जो लो था वो रहेगा 17,870, इसके बाद 17,782।
एंड यहाँ पे देखिए seventeen thousand seven eighty two to seventeen thousand eight hundred ये क्या अच्छा खासा सपोर्ट जैसा अभी काम कर रहा है। ये अगर ब्रेकआउट हो जाता है और इसमें अगर डाउन साइड में ब्रेकआउट होता है, मतलब ब्रेकडाउन होता है, तो यहाँ पे सीधा हम जाएंगे 17,570, मतलब 17,600 के लेवल तक भी जा सकता है। तो ये वाला लेवल को आप अच्छे से याद रखना, 17,780 का लेवल, ठीक है। तो ये था NIFTY का एनालिसिस। BANK NIFTY का देख लेते हैं। तो BANK NIFTY में क्या पॉसिबिलिटी बनना है, देखिए BANK NIFTY में भी वही, मतलब NIFTY में जो कंडीशन है BANK NIFTY में भी उसी टाइप का कंडीशन बनना है। मतलब मार्केट ऊपर ओपन हुआ, सस्टेन नहीं कर पाए, फिर से नीचे आ गए यहाँ पे। तो हमारा BANK NIFTY के लिए देखिए क्या कंडीशन यहाँ पे बनना है। हम्म, तो BANK NIFTY में भी उसी तरह का, मतलब अगर मार्केट ट्राई करेगा, अप्रोच करेगा यहाँ पे हम्म, आपका forty four two thousand four four nine, मतलब फोर फिफ्टी का तरफ जाएगा मार्केट ऐसे। और यहाँ पे थोड़ा टाइम स्पेंड करने के बाद अगर ब्रेकआउट देता है तो हमें अच्छा खासा मूव दिखेगा up to forty two thousand seven twenty, ठीक है। अगर यहाँ पे टाइम स्पेंड करने के बाद ब्रेकआउट होता है, आपको यहाँ पे एंट्री करना है सी साइड है, अदरवाइज आपको यहाँ पे एंट्री नहीं करना है सी साइड में। तो क्या हो सकता है देखिए, मार्केट अगर इमीडिएटली एंट्री यहाँ पे हो जाएगा तो आप जैसे एंट्री करोगे मार्केट फिर से नीचे आना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप यहाँ पे वेट कीजिए क्योंकि ये एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस लेवल जैसा काम कर रहा है। तो यहाँ पे अगर आपको फिर से यहाँ पे बेरिश कैंडल दिखता है तो मार्केट फिर से डाउन साइड मूव करेगा और हमारा पहला टारगेट जो रहेगा कल का लो रहेगा forty two thousand, forty two thousand one sixty का, और नेक्स्ट टारगेट यहाँ पे डाउन साइड का रहेगा forty one thousand nine, nine hundred आप सोच के चलिए। तो यहाँ पे देखिए forty one thousand nine hundred two ये जो लेवल है, forty one thousand seven fifty ये जो सौ डेढ़ सौ पॉइंट का लेवल है, यहाँ पे मार्केट थोड़ा अप डाउन होगा। ये एक अच्छा खासा लेवल जैसा काम कर रहा है। इसको अगर ब्रेक करेगा मार्केट, सीधा हम यहाँ पे देखेंगे forty one thousand three hundred down side का लेवल, ठीक है। अगर इसका नीचे मार्केट आ जाता है तो कंफर्म हो जाएगी मार्केट में फिर से ब्रेक डाउन हो गया और फिर से चार सौ पाँच सौ पॉइंट का डाउनफॉल हमें देखने को मिल सकता है। तो मैं जैसे आपको बोला कि आपको कैसे ट्रेड करना है, आप ऐसे ही कीजिएगा। मार्केट को थोड़ा टाइम दीजिए, ये forty two thousand five hundred के लेवल पे स्पेंड करने में, इसमें इसके बाद ब्रेकआउट करेगा तो हमें दो सौ ढाई सौ पॉइंट का अच्छा मूव दिखेगा। अदरवाइज अगर ये लेवल पे मार्केट ओपन होता है forty two thousand five hundred या forty two thousand seven hundred, ये लेवल पे आपको अगर आपको बेरिश कैंडल का फॉर्मेशन होते हुए दिखेगा तो आप सिंपल से यहाँ पे पी साइड के लिए जा सकते हैं for a down side target. जैसे आपका अप साइड था, डाउन साइड के लिए भी आप अच्छा खासा टारगेट आपको मिल सकता है। क्या क्या टारगेट है मैं आपको बता दिया ऑलरेडी, तो इसका जो लेवल है आपको हमारा telegram channel पे भी मिल जाएगा। तो kindly do subscribe our Telegram channel, also subscribe to our YouTube channel for more informative videos like this. तो thank you, thank you for watching our video.